जय हिंद। आपके अपने चैनल New study 24 के brahmastra series में आज हम अकार्बनिक_रसायन में बताएंगे और बताएंगे कि bpsc droga and other competition में कितना मार्क का पूछा जाता है। ये जो गाइड वीडियो आप प्रोवाइड करवाते हैं इसलिए कि जिससे कि आप आसानी से समझ पाए, क्योंकि इसमें सिलेबस और क्वेश्चन बैंक का पूरा पूरा एनालिसिस करते हैं। सफलता पाना है तो आपको सिलेबस और क्वेश्चन बैंक का जितना कचुम्बर निकालिएगा, उतना निचोड़िएगा, उतना बेहतर तरीका से आप तैयारी कर पाइएगा, क्योंकि जितना उसका आपके पास निचोड़ होगा उतना आपका तैयारी बेहतर होगा, क्योंकि आप ये चीज़ समझ पाएंगे कि असल में क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाता है, कौन सा टॉपिक है जहाँ से एग्जाम में पूछता है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। सफलता यदि चट्टान है तो हम उसके मांझी हैं, जब तक तोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे नहीं, ये गुण होना चाहिए। आपको यदि नहीं ये बात समझ में आ रहा है ना, तो मांझी the mountain man जो मूवी है वो देख लीजिए। एक सामान्य इंसान 8 किलोमीटर पहाड़ को अपने खुद छेनी और हथौड़ी के बल पे काट दिए, तो अरे ये सफलता क्या चीज़ है। जिस दिन तेरा सपना बन गया ना, सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है, ध्यान रखना। इसके बाद हम आपको सेकेंड वीडियो देते हैं, वो है टेस्ट वीडियो। टेस्ट वीडियो में आपको क्वेश्चन आंसर वीडियो के लास्ट में प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे कि आप टेस्ट वीडियो जरूर दीजिए, क्योंकि टेस्ट वीडियो देने से आपकी हर छोटी-छोटी कमी, जिसके वजह से कहीं ना कहीं आप जो भी एग्जाम दे रहे हैं उसमें असफल हो रहे हैं, वो हर कमी को आपको आईना का काम करेगा, जिससे आप अपने कमी को देख पाएंगे कि हम कहाँ गलती कर पाते हैं। तो इसीलिए आप टेस्ट वीडियो देना ना भूलें। यदि आप कहीं भी पढ़ रहे हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि कहाँ पढ़ रहे हैं, लेकिन ये समझिए कि आपको यदि सफल होना है तो आपको टेस्ट वीडियो तो देना होगा, और टॉपिक वाइज टेस्ट कहीं तो मिलने वाला है नहीं, इसीलिए आप जल्दी जल्दी कीजिए। New study 24 के प्लेलिस्ट में जाके जितना भी टॉपिक वाइज टेस्ट हुआ है वो टेस्ट दीजिए। यदि नहीं तो आप रेगुलर यदि चाहते हैं देना तो आप जुड़ सकते हैं। आपके जो भी जानने पहचानने वाले पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, मित्र हैं, सगे संबंधी हैं, सबों को बोलिए कि आप यदि वो पढ़ रहे हैं तो उसको टेस्ट देने के लिए, जिससे कि सबका तैयारी बेहतर हो सके और सब सफल हो सके। साथ में सफल होने का तो आनंद ही कुछ गजब का है। यदि आप खुद से एनालिसिस कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, एनालिसिस ऐसे इंसान को खुद से करना चाहिए, आपकी सुविधा के लिए ही हम कर रहे हैं, लेकिन खुद से कीजिएगा तो और बेहतर होगा। दर्द उसी को पता होता है जिसको चोट लगता है, जिसको चोट नहीं लगता उसे दर्द क्या पता। तो आप समझ गए कि हम आपको क्या समझाना चाह रहे हैं। चलिए, यदि अभी भी आपको कुछ कमी लग रहा है तो आप क्या कीजिए, एक्सप्लेनेशन वीडियो देखिए। एक्सप्लेनेशन वीडियो में हम टॉपिक वाइज जो टेस्ट वीडियो में जो जो भी क्वेश्चन होता है उसका पूरा पूरा एनालिसिस करते हैं, जिससे कि आप सही से समझ पाएँ कि आपको क्या पढ़ना चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए। आपकी हर छोटी छोटी समस्याओं को ध्यान में रखते हुए ये brahmastra series चलाए हैं, तो आप इसका पूरा पूरा आनंद लें और अपनी सफलता की कड़ी में उसे जोड़े, जिससे कि आप सफल हो सके। देर न करते हुए आज का टॉपिक अकार्बनिक_रसायन को शुरू करते हैं। अकार्बनिक_रसायन में आपको क्या-क्या पढ़ना है ये सबसे पहले समझ लीजिए। इसके बाद बताएंगे bpsc दरोगा एंड अदर कंपटीशन में आपको कितना मार्क आएगा ये तब बताएंगे। सबसे पहले आप क्या समझिए कि आपको क्या सब पढ़ना है। तत्वों का वर्गीकरण। अब वर्गीकरण में देखिएगा कि तत्व का वर्गीकरण करने का आवश्यकता क्यों पड़ा। तो 12 से भी अधिक तत्वों का खोज हो जाने की वजह से सबों का गुण, सबों का प्रवृत्ति समझ पाना, याद रख पाना बड़ा कठिन काम हो गया। अब जो चीज़ कठिनाई हो, जैसे कि हमें यहाँ से यदि दिल्ली जाना है तो दिल्ली जाने में यदि कठिनाई होगा, पैदल चलने में कठिनाई होगा, तो हम क्या करेंगे, ट्रेन पकड़ेंगे, या नहीं तो प्लेन से जाएंगे या बस से जाएंगे। जाएंगे कि नहीं जाएंगे बताइए? जाएंगे। अब तत्व को क्या करेंगे, तत्व को थोड़ी ट्रेन पकड़ा के याद करवा लेंगे, ऐसा थोड़ी है। एक ऐसा फार्मूला तैयार किया जाए, एक ऐसा तालिका बनाया जिसके उस तालिका के मदद से हम उसे याद रख सके, हर चीज़ को समझ सके। इसीलिए क्या किया, धीरे धीरे आवर्त सारणी का विकास हुआ और लास्ट में फाइनली अभी आधुनिक आवर्त सारणी का प्रारंभ हो गया है। आधुनिक आवर्त सारणी के माध्यम से तत्वों को एक सुगमता से समझाया गया है। तो आप तो समझ गए कि आवर्त सारणी। अब आवर्त सारणी में ही आपको क्या सब पढ़ना है, धातु, अधातु, उपधातु। पहले आवर्त सारणी में आपको क्या पढ़ना है, धातु, अधातु, उपधातु और अक्रिय गैस, ये सब देखना पड़ेगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में अक्सर यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। धातु का जो क्रम बना के पूछ लेता है, क्रम पूछता है। इसके बाद उपधातु, उपधातु से पूछता है, अधातु से पूछता है, इसके बाद उसका उपयोग पूछता है। इस टॉपिक में मानव से रिलेटेड करके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, क्योंकि chemistry में सब रिसर्च कौन कर रहा है, मानव कर रहा है, अपनी सुविधा के लिए रिसर्च कर रहा है। तो शरीर, शरीर में जो, जो भी तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि लोहा, मैग्नीशियम, पोटेशियम कितना मात्रा में पाया जाता है और उस, उस, उसकी कमी से क्या चीज़ होता है, ये सब क्या करता है, कोरिलेट करके पूछता है। तो आप समझ गए। मिश्र धातु से क्वेश्चन पूछता है, क्योंकि जितने भी वस्तु, बहुत सारे वस्तु होता है, क्या तो एक दो धातु या धातु को मिला के क्या करता है, मिश्र धातु बनाया जाता है। तो आप समझ गए कि आपको क्या पढ़ना है। अब ये समझिए कि bpsc दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए bpsc में यदि देखें तो bpsc में क्या करता है, किसी साल पूछा है तो किसी साल नहीं पूछा, लेकिन पूछा है तो दो से तीन क्वेश्चन पूछा है। यदि पूछता है तो दो से तीन क्वेश्चन पूछता है, नहीं तो नहीं पूछता है। पैंसठवीं में क्वेश्चन पूछा है, तिरसठवीं में पूछा है, साठ से बासठवीं में पूछा है, छप्पन से उनसठवीं में पूछा है, लेकिन बीच वही चौंसठवीं और छियासठवीं में क्वेश्चन नहीं पूछा। तो हमको लगता है कि सड़सठवीं में क्वेश्चन पूछेगा और इसीलिए आप सड़सठवीं में इसको इग्नोर ना करें, आप, आप ये टॉपिक को थोड़ा पढ़ें जिससे कि एक से दो मार्क आपका हो सके। तो आप समझ गए कि कितना मार्क। फिर अदर कंपटीशन में देखें तो यहाँ से एक मार्क का क्वेश्चन आता है, आवर्त सारणी और तत्व धातु अधातु एवं उपधातु से एक मार्क का क्वेश्चन आ जाता है। तो आप कोई भी कंपटीशन का तैयारी करते हैं तो आपके लिए ये टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसीलिए क्या कीजिए, इस टॉपिक को आप गहनतापूर्वक अध्ययन कीजिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।